नमस्कार दोस्तों, SAN KITCHEN में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ कुछ अलग ढंग की सब्ज़ी। ये काबुली चना की टेस्टी सब्ज़ी है। ये खाने में बहुत ही अच्छी लगती है और इसे सभी लोग पसंद भी करते हैं। आप इसे चावल, पूरी, पराठा के सभी चीज़ों के साथ ये खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। आलू और काबुली की मैं टेस्टी सब्ज़ी बनाना शुरू करती हूँ। मैं काबुली को रात भर इसे भिगो दी थी। अब मैं इस कुकर में डाल के, आलू डाल के इसमें मैं पानी को डाल देती हूँ। दो गिलास में पानी को डाल दी हूँ। अब मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक मैं डाल के इसे कुकर का ढक्कन बंद कर लेती हूँ। और गैस पर मैं इसे पकने के लिए पाँच से छः सीटी इसे लगवा लेती हूँ। आप देख सकते हैं कि हमारा काबुली और आलू उबल गई है। अब मैं कढ़ाई को चढ़ा के तेल डाल के इसे गर्म कर लेती हूँ। अब मैं इसमें जीरा को डाल देती हूँ। जीरा प्याज डाल के इसे मैं थोड़ी देर इसे भून लेती हूँ। जब तक नहीं प्याज गोल्डन ब्राउन होता है तब तक मैं इसे चलाते रहूँगी। हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च, गरम मसाला को डाल के इसे अच्छे से मैं भून लेती हूँ। मसाला को मैं जितना ही अच्छे तरह से भूनूँगी उतना ही हमारा टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होगा। अब मैं मसाला को थोड़ी देर भून ली हूँ। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के मसाला को अच्छे से इसे भून लेती हूँ। अब मैं बारीक कटी हुई टमाटर को डाल के इसे थोड़े देर और मैं भून लेती हूँ। अब मैं टमाटर में थोड़ा सा नमक डाल के इसे थोड़ी देर मैं भून लेती हूँ। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक को डाल दी हूँ। जब तक हमारा टमाटर नहीं गलेगा तब तक मैं मसाला को इसे भून लेती हूँ। मैं मसाला को अच्छी तरह से भूनूँगी तो हमारा टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होगा। अब मैं काबुली और आलू डाल के इसे अच्छे से मैं भून लेती हूँ। अब मैं सारे आलू को इसे हाथों से मैश कर ली हूँ। ऐसे अच्छे से मैं भून लेती हूँ। अब सब्ज़ी को बार बार चलाते रहे। मैं सब्ज़ी को थोड़ी देर और भून लेती हूँ। आप सभी से बातें करते करते हमारा टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार है।
आप इसे खाइए और इंजॉय कीजिए। तो हमारे चैनल पर नए हैं तो मुझे सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो मैं आशा करती हूँ कि हमारी ये छोटी सी कोशिश आप सभी को बेहद पसंद आई होगी। तो मिलती हूँ आप सभी से कल एक नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।